तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूँ GST में ऐसी कौन सी चीज़ हैं जो सस्ती हो जाएंगी और कौन सी चीज़ हैं जो महंगी हो जाएंगी एक जुलाई से देज भर में GST मतलब की Goods and Service Tax लागू होने वाला है GST बिल लागू होने के बाद कई ऐसे सामाने जो बेहत सस्ते हो जाएंगे रोज मर्रा की कई चीज़ें ऐसी हैं जो काफी सस्ती हो जाएंगी GST यानि Goods and Service Tax इसका मतलब है एक समान पूरे देश में सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा अब तक मैं आपके लिए बताओं अब तक जो है हर चीज़ पे कम से कम 18 टेक्स लगते थे लेकिन अब GST लागू होने के बाद सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा इसे बेचने वाला और खड़िने वाला GST के दायरे में होगा और जितने भी टेक्स है सेल टेक्स सर्विश टेक्स वो सारे टेक्स जो है खतम हो जाएंगे और एक जुलाई 17 से सिर्फ और सिर्फ एक ही टेक्स लागू हो जाएगा सबजी दोद दई लसी पनीर पूजर सामेकरी खजूर का गोड नमक बच्चों की किताब कॉपी ये सब चीज़ें काफी सस्ती हो जाएंगी इन पर कोभी टेक्स नहीं लगेगा ऐसे ही आपके कुछ चीज़े हैं उनके बारे मैं आपके लिए बताऊं जैसे की चाय पत्ती चीनी कॉफी के बोने दाने रुफाइंड खाद्य तेल काजू किसमीस पीडियस कैरोसीन एलपीजी गैस पांसोर पे तक के जूते चपल एक हैर पे के रेडिमेट कपड़े अगर बत्ती इन पर पांच फिस्दी जीएश्टी लगेगा इन पर पहले बारे फिस्दी वैल्य परसें टेक्स अठारे परसें टेक्स और अठाइस परसें टेक्स तो मैं आपके लिए बताओ जिन चीजों पर बारे परसें टेक्स लगेगा पहले इन ही चीजों पर बीस परसें टेक्स लगता था बीस परसें टेक्स खतम हो जाएगा और बारे परसें टेक्स लगेगा आ यह चीज़े हैं कुछ electronic चीज़े हैं जैसे computer, printer और बाकी चीज़े शाबून, toothpaste और बालों का तेल जितने भी थे, ice cream और बाकी जो सबसे आदर tax रखा गया है वह 28% tax यह चीज़े हैं कार है, बाइक है, पान मसाला, बीडी सिग्रेट, print, makeup यह चीज़े 28% tax के दायरे में अब आ खतम हो जाएगा, तो फ्रेंस आकर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आपको यह वीडियो कैसा लागा, comment box में comment करके बताएं,